सुर्खियां और संक्षिप्त सारांश। अपडेट एक, महत्वपूर्ण दिन। राष्ट्रीय मछली किसान दिवस, भारत 10 जुलाई मछली किसानों और उद्योग विशेषज्ञों का सम्मान करने के लिए मनाया जाता है। डॉक्टर हीरालाल चौधरी और डॉक्टर के एच अलीकुही के योगदान को याद करता है, जिन्होंने उन्नीस सौ सत्तावन में हाइपोफिसेशन तकनीक के जरिए भारतीय एक्वाकल्चर में क्रांति लाई। अपडेट दो, महत्वपूर्ण दिन। Nikola Tesla दिवस 10 जुलाई Nikola Tesla के जीवन और उपलब्धियों का सम्मान करने के लिए हर साल मनाया जाता है। 2006 में क्रोएशियाई संसद द्वारा आधिकारिक रूप से शुरू किया गया था। अपडेट तीन, पुरस्कार। Dr Arpit Chopra को homoeopathy में अग्रणी कार्य के लिए प्रतिष्ठित उत्कृष्टता पुरस्कार भोपाल में एमएसएमईएस सम्मेलन में मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव द्वारा सम्मानित किया गया, homoeopathy में उनके योगदान के लिए। अपडेट चार, पुरस्कार। HCLTech की Roshni Nadar Malhotra को फ्रांस का सर्वोच्च नागरिक सम्मान मिला। उन्हें व्यापार और स्थिरता में योगदान के लिए शूरवीर de la Legion of Honour से सम्मानित किया गया, जिससे फ्रांस और भारत के बीच व्यापारिक संबंधों में सुधार हुआ। अपडेट पाँच, पुस्तकें। Tamil Nadu के सीएम स्टालिन ने Tamil Nadu के लोक देवताओं और किलों पर coffee table books जारी की। Tamil Nadu के लोक देवताओं और किलों पर केंद्रित दो पुस्तकों का विमोचन किया, जिसे the Hindu group of publications और राज्य सरकार ने मिलकर प्रकाशित किया। अपडेट छह, रक्षा। चीन के बढ़ते तनाव के बीच Quad सहयोगियों के साथ Malabar नौसैनिक अभ्यास के लिए भारत तैयार। इस अक्टूबर में बंगाल की खाड़ी में Malabar नौसैनिक अभ्यास के लिए अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया के साथ तैयारी कर रहा है, जिसमें उन्नत पनडुब्बी रोधी युद्ध पर ध्यान केंद्रित किया गया है। अपडेट सात, अर्थव्यवस्था। ICAI और MeitY का corporate भारत के लिए एआई audit tool पर सहयोग। एक एआई टूल विकसित कर रहे हैं जो corporate प्रदर्शन को ट्रैक करेगा और धोखाधड़ी को उजागर करेगा, जिससे उद्यमों को कायम रहने में मदद मिलेगी। अपडेट आठ, मृत्युलेख। प्रसिद्ध गायिका उषा उथुप के पति Jani Chacko Uthup का निधन। Jani Chacko Uthup का 78 वर्ष की आयु में कार्डियक अरेस्ट से निधन हो गया। उनके पीछे उनकी पत्नी प्रसिद्ध गायिका उषा उथुप को छोड़कर। अपडेट नौ, Rank और Report. RBI report. वित्त वर्ष 24 में भारत की रोजगार वृद्धि 6% बनाम वित्त वर्ष 23 में 3.2%। आरबीआई की रिपोर्ट के अनुसार भारत ने वित्त वर्ष 24 में 46.7 मिलियन नौकरियां पैदा की, जिससे रोजगार वृद्धि दर 6% हो गई।
update 10 खेल। एशियाई स्क्वैश डबल्स चैंपियनशिप 2024 में भारतीय स्क्वैश खिलाड़ियों की जीत। अभय सिंह ने जोशना चिनप्पा के साथ मिश्रित डबल्स और वेलावन सेंथिल कुमार के साथ पुरुष डबल्स में जीत हासिल की। मलेशिया में आयोजित चैंपियनशिप में खिताब जीता।